Radhe Radhe दोस्तों, कैसे हैं आप सब? दोस्तों, हिंदू धर्म में सप्ताह का हर एक दिन सब किसी न किसी देवी देवता को समर्पित होता है। ऐसे में सोमवार का दिन भगवान शिव को समर्पित होता है। सोमवार के दिन भगवान शिव का विशेष रूप से पूजन किया जाता है। मान्यताओं के अनुसार सोमवार के दिन शिवलिंग का जल से अभिषेक करने से और भोलेनाथ का पूजन करने से भोलेनाथ अति शीघ्र ही प्रसन्न हो जाते हैं। भक्त भोलेनाथ की कृपा प्राप्त करने के लिए सोमवार का व्रत भी करते हैं। देवों के देव महादेव एक ऐसे देवता हैं जो कि अपने भक्तों को कभी भी निराश नहीं करते। महादेव बहुत जल्दी प्रसन्न होने वाले देव कहे जाते हैं। जो भी भक्त सच्चे मन से महादेव की पूजा अर्चना करता है, महादेव उसकी सभी मनोकामनाओं को जरूर पूर्ण कर देते हैं। दोस्तों, यदि आपके जीवन में से परेशानियों का दौर खत्म होने का नाम नहीं ले रहा, आप आर्थिक परेशानियों के कारण बहुत परेशान हैं। यदि आप अपने जीवन की सभी परेशानियों का समाधान करना चाहते हैं और परेशानियों से मुक्ति पाना चाहते हैं तो आप महादेव को प्रसन्न करें। माना जाता है कि महादेव अपने भक्तों के सभी कष्टों, दुख, दर्द, परेशानियों को दूर कर देते हैं। महादेव जिन पर प्रसन्न होते हैं उनके लिए जीवन में कुछ भी असंभव नहीं होता। आज की इस वीडियो में हम आपको शास्त्रों में बताया गया भोलेनाथ को प्रसन्न करने वाला एक बहुत ही आसान और असरकारक उपाय बताने जा रहे हैं। इस उपाय को करने से भोलेनाथ की कृपा से जीवन की सभी समस्याओं के साथ-साथ धन संपत्ति से जुड़ी हुई समस्याएं भी समाप्त हो जाती हैं। इस उपाय को करने से धन प्राप्ति के नए मार्ग खुलते हैं। जीवन में चला आ रहा परेशानियों का दौर खत्म हो जाता है। भोलेनाथ की कृपा से जीवन में खुशियां ही खुशियां भर जाती हैं। दोस्तों, ये आसान सा उपाय आपको सिर्फ दो कपूर के टुकड़े और एक लौंग के साथ करना है। इस उपाय को सही प्रकार से करने के लिए आप हमारी इस वीडियो को एंड तक अवश्य ही देखें।
वीडियो में आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक कर अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर करें। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो यूजफुल वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को भी जरूर दबाएं। दोस्तों, वैसे तो इस उपाय को आप किसी भी दिन कर सकते हैं, लेकिन हो सके तो इस उपाय को सोमवार के दिन करें, क्योंकि सोमवार का दिन भगवान भोलेनाथ को समर्पित होता है और सोमवार के दिन भगवान भोलेनाथ का पूजन करने से वह अति शीघ्र ही प्रसन्न हो जाते हैं।
उपाय करने के लिए स्नान करके स्वच्छ वस्त्र धारण करें। इसके बाद अपने मंदिर के सामने आसन बिछाकर बैठ जाएं। अब आप दो कपूर के टुकड़े लें और एक साबुत फूल वाली लौंग लें। दोस्तों ध्यान रखें, आपको लौंग साबुत फूल वाली ही लेनी है जो पूजा में इस्तेमाल होती है। अब कपूर के दोनों टुकड़े और लौंग को आप भगवान भोलेनाथ जी की मूर्ति या तस्वीर के पास भगवान भोलेनाथ के चरणों में रख दीजिए। इसके बाद आप भगवान शिव जी के सामने एक शुद्ध घी का दिया जलाएं और एक सुगंधित धूपबत्ती जलाएं। फिर आप भगवान शिव जी को किसी फल मिष्ठान का भोग लगाएं। फल मिष्ठान ना हो तो शक्कर मिश्री आप किसी भी चीज का भोग लगा सकते हैं। भोग लगाने के पश्चात अब आप भगवान श्री गणेश जी को प्रणाम करें। फिर भगवान शिव माता पार्वती जी को प्रणाम करें। इसके बाद भगवान शिव जी के इस मंत्र का 108 बार जाप करें। मंत्र है ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय। इस मंत्र का आपको 108 बार जाप करना है। ध्यान रखें, महिलाएं और कन्याएं नमः शिवाय मंत्र का 108 बार जाप करें। इस मंत्र का जाप रुद्राक्ष की माला पर करना बहुत ही शुभ माना जाता है। अगर रुद्राक्ष की माला हो तो आप उस पर इस मंत्र का जाप करें, नहीं तो आप किसी भी माला पर या फिर उंगलियों पर गिनकर भी इस मंत्र का जाप कर सकते हैं। 108 बार जाप करने के पश्चात अब आप mahamrityunjay mantra का 21 बार जाप करें। mahamrityunjay mantra इस प्रकार है। ओम त्र्यंबकम यजामहे सुगंधिम पुष्टिवर्धनम उर्वारुकमिव बंधनान मृत्युमुच्य मामृतात्। ओम त्र्यंबकम यजामहे सुगंधिम पुष्टिवर्धनम उर्वारुकमिव बंधनान मृत्युमुच्य मामृतात्। दोस्तों, mahamrityunjay mantra भगवान शिव जी का बहुत प्रिय मंत्र है। इस मंत्र के जाप से व्यक्ति मौत पर भी जीत हासिल कर सकता है। इस मंत्र के जाप से भोलेनाथ अति शीघ्र ही प्रसन्न हो जाते हैं और असाध्य रोगों का नाश करते हैं। इस मंत्र के जाप से जीवन में आ रही सभी विघ्न बाधाएं भी दूर हो जाती हैं। अगर आपको किसी भी प्रकार का कोई रोग है, कोई भी समस्या है, तो आप रोजाना कम से कम 108 बार mahamrityunjay mantra का जाप अवश्य ही करें। जाप नहीं कर सकते तो इस मंत्र को 108 बार रोजाना अवश्य ही सुनना चाहिए। ऐसा करने से भोलेनाथ की कृपा से जीवन में आ रही सभी विघ्न बाधाएं दूर हो जाती हैं और असाध्य से असाध्य रोग भी दूर हो जाते हैं। दोस्तों, mahamrityunjay mantra की 108 बार जाप की वीडियो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। आप रोजाना उस वीडियो को अवश्य ही सुनें।
मंत्र का जाप करने के पश्चात अब आप दोनों कपूर और लौंग को उठाएं और अपने हाथ पर रखें। एक कपूर रखकर उसके ऊपर लौंग रखें और फिर कपूर रखें। इस तरह तीनों को रखने के बाद आप अपनी मुट्ठी बंद कर लें। लौंग कपूर मुट्ठी में बंद करने के पश्चात अब आप भगवान भोलेनाथ को अपनी सारी समस्याएं बताएं। आपकी जो भी परेशानियां हैं वह सब भोलेनाथ से कहें और अपनी समस्याओं को दूर करने की प्रार्थना करें, विघ्न बाधाओं को दूर करने की प्रार्थना करें, धन संबंधी समस्याओं को भी दूर करने की प्रार्थना करें। प्रार्थना करने के पश्चात अब आप एक लोटा जल और लौंग कपूर लेकर भगवान शिव जी के मंदिर में जाएं और ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करते हुए आप शिवलिंग पर जल अर्पित करें। महिलाएं और कन्याएं नमः शिवाय मंत्र का जाप करें। जल अर्पित करने के पश्चात अब आप भगवान शिव जी के शिवलिंग पर जो जल बह रहा है उस जल से आप इस लौंग और कपूर को स्पर्श कराएं। अगर आप मंदिर नहीं जा सकते तो आप अपने घर पर ही भगवान शिव जी का जलाभिषेक करें। जलाभिषेक करने के बाद जो जल है उस जल से आप लौंग और कपूर को स्पर्श कराएं। अब आप इस लौंग और कपूर को भगवान भोलेनाथ के सामने जला दें। जितनी देर लौंग और कपूर जलती रहें उतनी देर आप ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करते रहें। दोस्तों, अगर आप भगवान शिव जी के मंदिर में जाकर इस उपाय को कर रहे हैं तो आपको इस लौंग और कपूर को शिव जी के शिवलिंग के सामने ही जलाना है। अगर आपके घर भोलेनाथ जी की प्रतिमा ना हो तो आप पूजन के पश्चात इस लौंग और कपूर को भगवान शिव जी के चरणों से स्पर्श करके भगवान शिव जी के सामने ही जलाएं। जब लौंग और कपूर पूरी तरह से जल जाए तब आप भोलेनाथ को हाथ जोड़कर प्रणाम करें। प्रणाम करने के बाद आप भगवान शिव जी से अपनी सभी समस्याओं को, अपने सभी दुख दर्द तकलीफ को दूर करने की प्रार्थना करें। दोस्तों, इस उपाय को करने से भगवान शिव आपसे अति प्रसन्न होंगे और आपके जीवन में जो भी परेशानियां चली आ रही हैं वह समाप्त हो जाएंगी और आपकी सभी परेशानियों का अति शीघ्र ही समाधान हो जाएगा। भगवान भोलेनाथ की कृपा प्राप्त करने का ये बहुत ही आसान और असरकारक उपाय है। इस उपाय को आप पूर्ण श्रद्धा और विश्वास के साथ करें। जब लौंग और कपूर जल जाए तो उस लौंग और कपूर की भस्म में आप थोड़ा सा पानी डालें और उसे किसी पौधे की जड़ में डाल दें। आपने भगवान शिव जी को जो भोग लगाया है उसे प्रसाद के रूप में अपने परिवार सहित ग्रहण करें।
इस उपाय को करने से भोलेनाथ की असीम कृपा प्राप्त होती है। भोलेनाथ की कृपा से जीवन में चल रही बड़ी से बड़ी परेशानी दूर हो जाती है, धन संबंधी समस्या दूर होती है।
और धन का लाभ होता है।
उम्मीद है आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। प्लीज़ लाइक करें, हमारे इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और रिश्तेदारों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जिससे वह भी इसका लाभ उठा सकें। हमारी और भी वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching. Radhe Radhe. Har Har Mahadev.